Hello everyone, welcome to all in next fame. Guys, आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज़ का सेट नंबर 14 और यहाँ आपको प्रोवाइड होते हैं 20 क्वेश्चन। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। ये सभी क्वेश्चन आपके लिए बिहार शिक्षक बहाली में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं, because ये सभी question selected question, NCERT based question, previous year question है और बीपीएससी के एग्जाम में, चाहे वो दरोगा हो या और अदर एग्जाम्स जो बीपीएससी कंडक्ट कराती है, उसमें बार बार पूछे गए क्वेश्चन है। तो आप इन क्वेश्चनों के बनाए नोट्स रिवाइज करें, लर्न करें, प्रैक्टिस करें और अपना और अपने माँ बाप का सपना पूरा करें। एक सीट अपने बिहार शिक्षक बहाली में ले। और अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का पहला युद्ध कब हुआ था? राइट आंसर 1526 में पानीपत का पहला युद्ध हुआ इब्राहिम और इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में, जिसमें बाबर जो होता है वो विजयी होता है और इब्राहिम लोदी की हार होती है। वहीं पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ 1556 में हेमचंद्र विक्रमादित्य और अकबर के बीच में, और यहाँ पर अकबर विजयी होता है और हेमू की हार होती है, मीन्स हेमचंद्र विक्रमादित्य की हार होती है। वहीं पानीपत का तीसरा युद्ध होता है 1761 में, जिसमें यह युद्ध होता है अफगान और मराठों के बीच में, और अफगान यहाँ पर विजयी होते हैं। मीन्स अफगानों की जिसने लीड किया वो था अहमद शाह अब्दाली, और अहमद शाह अब्दाली यहाँ पर विजयी होता है और मराठाओं की हार होती है। वहीं 1576 में युद्ध हुआ था आपका बैटल ऑफ हल्दी घाटी, जिसमें महाराणा प्रताप की हार होती है और अकबर यहाँ पर विजयी होता है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बैटल ऑफ हल्दी घाटी कब हुआ था। तो राइट आंसर 1576 में हुआ था बैटल ऑफ हल्दी घाटी। वहीं बाबर से आपको याद रखना है कि बाबर ने इंडिया में टोटल 4 युद्ध लड़े थे। पहला युद्ध लड़ा 1526 में, दूसरा 27, फिर 28, फिर 29 में। तो 1527 में जो बाबर ने युद्ध लड़ा उसमें भी वह विजयी होता है, और 1527 में युद्ध होता है खानवा का युद्ध, और वहीं 1528 में युद्ध होता है चंदेरी का, और 1529 में युद्ध हुआ घाघरा का, और इन सभी युद्ध में बाबर विजयी होता है। बाबर ने क्या लिखा है? बाबरनामा लिखा, यह भी आपको याद रखना है, और ये बाबर की ऑटोबायोग्राफी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? राइट आंसर टाइलिन एंजाइम पाया जाता है मनुष्य के लार में, मीन्स उसके सलाइवा में। वहीं थायरोक्सिन जो है ये हार्मोन किससे सिक्रीट होता है? थायरोक्सिन ग्लैंड से सिक्रीट होता है और यह इसकी कमी से घेंघा रोग रोग होता है। और घेंघा जो आपने देखा होगा गाइटर, गले में जो सूजन सी आ जाती है, गला वो मोटा सा फूल सा जाता है, उसको बोलते हैं गाइटर। और यह किसकी कमी से होता है? तो आयोडीन की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का वह कौन सा स्थान है जहां अब तक सबसे गर्म स्थान रहा और टेम्परेचर 58 डिग्री सेल्सियस रहा? तो वो है अल अजीजिया। यह दुनिया का सबसे गर्म स्थान रहा और अल अजीजिया लीबिया में है और लीबिया अफ्रीका कॉन्टिनेंट का एक कंट्री है लीबिया। और लीबिया से आपको याद रखना है कि लीबिया की जो कैपिटल है वो है त्रिपोली और यहाँ की जो करेंसी है वो है लीबियन दिनार, यह इसकी करेंसी है। और अफ्रीका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहां से कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा तीनों ही रेखाएं पास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर 1 दिसंबर को इंटरनेशनल एड्स डे के रूप में मनाया जाता है और इसका उद्देश्य यही है कि एड्स के प्रति लोगों को अवेयर करना कि किस कारण से एड्स फैलता है, क्या-क्या हमें सावधानियां रखनी चाहिए जिससे हम एड्स की बीमारी से बच सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्टिकल 370 का संबंध भारत के किस राज्य से था? राइट आंसर जम्मू कश्मीर राज्य से संबंध था आर्टिकल 370 से। और आर्टिकल 370 जम्मू को एक स्पेशल राज्य का दर्जा देता था, एक खास राज्य था जम्मू कश्मीर। अब यह नहीं रहा। 5 अगस्त 2019 को बिल पास किया गया और यह बिल जो 9 अगस्त 9 अगस्त को इस पर प्रेसिडेंट के साइन हो जाते हैं और 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर को दो पार्ट में ब्रेक कर दिया गया, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया और यहाँ पर दो यूनियन टेरिटरी में इसको कन्वर्ट किया गया। एक यूनियन टेरिटरी बनी जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा बना लद्दाख। तो इसी के साथ यूनियन टेरिटरी की जो संख्या है वो यूनियन टेरिटरी की संख्या टोटल 8 है। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि how many are in union territories, तो टोटल 8 है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की खोज किसके द्वारा की गई थी? Right answer Vasco da Gama ने भारत की खोज की थी। मीन्स भारत में आने के लिए समुद्र रास्ते की खोज की थी। देखो इंडिया तो पहले से ही है, तो समुद्र के रास्ते से इंडिया में आया था कौन? वास्को डी गामा। और ये कब आया? चौदह सौ अंठानवे में आया था इंडिया में। और वास्को डी गामा एक पुर्तगाली था, मीन्स पुर्तगाल से इंडिया में आया और यह केरल के कालीकट पहुंचा था। पुर्तगाल की कैपिटल है लिस्बन, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साकरखेड़ा युद्ध कब हुआ था? राइट आंसर साकरखेड़ा जो युद्ध है ये हुआ था सत्रह सौ चौबीस में। वहीं सत्रह सौ सत्तावन वेरी फेमस युद्ध हुआ यहाँ पर, और वो युद्ध था बैटल ऑफ प्लासी सत्रह सौ सत्तावन में। सत्रह सौ चौसठ में होता है battle of Buxar, battle of Buxar सत्रह सौ चौसठ में। और सत्रह सौ पैंसठ में ब्रिटिशर्स को क्या मिलती है? दीवानी राइट, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का सबसे गहरा सागरीय गर्त मीन्स ट्रेंच, सबसे गहरा सागरीय गर्त कौन सा है? तो वो है मैरियाना ट्रेंच, दुनिया का सबसे बड़ा सबसे गहरा सागरीय गर्त है, means deepest trench is Mariana Trench. और ये किस नदी, किस महासागर में, किस ओशियन में है? तो यह है प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप की सबसे लंबी नदी, यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वो है आपकी वोल्गा नदी, यूरोप की सबसे लंबी नदी है वोल्गा नदी। वहीं भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा। नील नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी है, और वहीं अमेज़न नदी दुनिया की सबसे बड़ी नदी है। और ये कहाँ पर है? तो ये है आपका साउथ अमेरिका में, यानी कि ब्राजील में है अमेज़न नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में पदक जीतने वाली भारतीय भारत की पहली महिला कौन थी? तो वो थी कर्णम मल्लेश्वरी, भारत की पहली महिला जिन्होंने ओलंपिक में क्या जीता था? मेडल जीता था। और इन्होंने उन्नीस दिसंबर दो हज़ार को, उन्नीस दिसंबर दो हज़ार को इंडिया के लिए भारोत्तोलन में इन्होंने क्या जीता था? ब्रॉन्ज मेडल जीता था, यानी कि वेट लिफ्टिंग में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। और यह आंध्र प्रदेश की है कर्णम मल्लेश्वरी। इन्होंने बारह साल की उम्र से ही अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर दी थी और इनके पास टोटल ट्वेंटी नाइन इंटरनेशनल मेडल्स हैं कर्णम मल्लेश्वरी के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष किसे अपना त्याग पत्र सौंपता है? तो लोकसभा अध्यक्ष जो होगा वो लोकसभा उपाध्यक्ष को अपना त्याग पत्र सौंप देगा। किसको देगा? लोकसभा लोकसभा उपाध्यक्ष को देगा। और लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन है, तो वो हैं जीवी मावलंकर, लोकसभा के पहले अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ क्वेश्चन, राज्य विधानसभा का ऊपरी सदन कौन सा होता है? देखो बाई कैमरल सिस्टम है और इंडिया में जो बाई कैमरल सिस्टम एडॉप्ट किया गया वो एडॉप्ट किया गया भाई ब्रिटेन से। ब्रिटेन से आया बाई कैमरल सिस्टम मीन्स दो सदन होंगे, एक होगा ऊपरी और दूसरा होगा निचला सदन। ऊपरी सदन जिसे आप क्या बोल, जैसे आप राज्यसभा है वो क्या है आपका ऊपरी सदन, निचला सदन क्या हो गया Lok Sabha. Means house of commons क्या है आपका निचला सदन जिसको कहते हैं लोकसभा, और हाउस ऑफ लॉर्ड्स जिसको कहते हैं राज्यसभा। तो वैसे ही राज्यों में भी होता है। तो राज्यों में क्या होता है, एक होता है विधानसभा, विधानसभा और दूसरा होता है विधान परिषद। तो राज्य का ऊपरी सदन कहलाता है विधान परिषद, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और विधान परिषद भारत के कितने राज्यों में है और वो राज्य कौन कौन से? तो ये भारत के छह राज्यों में है। इसको याद रखने trick K U M B A T Kumbat, K से कर्नाटका, यू से उत्तर प्रदेश, एम से महाराष्ट्र, बी से Bihar, ए से आंध्र प्रदेश और टी से तेलंगाना। ये आपके टोटल छह राज्य जहां पर क्या है विधान परिषद। तो right answer here is Vidhan Parishad. Next question है, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर बुध ग्रह सबसे छोटा ग्रह है और बुध को क्या बोलते हैं? मरकरी। मरकरी सूर्य के सबसे पास वाला ग्रह और इसका कोई भी सैटेलाइट नहीं है, तो नो सैटेलाइट, कोई सैटेलाइट नहीं है। पृथ्वी का एक सैटेलाइट और वो है आपका चंद्रमा, जिसको मून आप देखते हो। मंगल के दो satellite Phobos and Deimos. Next question है, भारत के किस राज्य में विधानसभा की सबसे ज्यादा सीटें हैं? तो राइट आंसर उत्तर प्रदेश में विधानसभा की सबसे ज्यादा सीटें और यह है 403 सीटें हैं उत्तर प्रदेश में, जो कि भारत के सभी राज्यों में सबसे ज्यादा सीट है। और वहीं विधान परिषद की 100 सीटें हैं, वहीं लोकसभा की टोटल 80 सीट और राज्यसभा की 31 सीटें हैं उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं आपके योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिस्टेमा नेचुरे पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया? राइट आंसर कार्लस लीनियस ने लिखा है सिस्टेमा नेचुरे। और इसमें क्या किया गया इस बुक में कि हर एक ऑर्गेनिज्म के जो नेम लिखे गए वो द्विपद में लिखे गए, यानी कि टू टर्म्स में नाम लिखा गया है। जैसे आम को बोलते हैं मैग्नीफेरा इंडिका, तो इसी तरीके से नेम लिखे गए। ह्यूमन बीइंग को बोलते हैं, ह्यूमन जो बीइंग्स है उसको क्या बोलते हैं, होमोसेपियन, होमोसेपियन। तो ये है कार्लस लीनियस के बुक सिस्टेमा नेचुरे। और ये क्वेश्चन पूछता है सिस्टेमा नेचुरे किसने लिखी है, तो कार्लस लीनियस ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटीएम की फुल फॉर्म क्या है? Right answer automated teller machine is the full form of ATM. और ये क्वेश्चन अक्सर पूछता है कि what is the full form of ATM, तो automated teller machine. Next question है, संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? राइट आंसर संतोष ट्रॉफी का जो संबंध है ये है फुटबॉल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयबजी, पहले मुस्लिम अध्यक्ष रहे। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब होती है? तो 28 दिसंबर 1885 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है। और किसने की थी? तो एलन एलन ऑक्टावियन ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी। और ये थियोसोफिकल सोसाइटी के प्रमुख थे और इसके पहले अध्यक्ष रहे डब्ल्यू सी बैनर्जी, व्योमेश चंद्र बैनर्जी। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू धर्म के अनुसार वेदों की संख्या कितनी है? राइट आंसर वेदों की संख्या है चार, ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, यजुर्वेद। तो ये चार वेद हैं हिंदू धर्म के अनुसार, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपने को मैंने बताना है आज, और ये क्वेश्चन मैंने आपसे लास्ट क्लास में पूछा था कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो राइट आंसर विटामिन ए जो है ये जल में नहीं घुलता, विटामिन बी घुल जाता है, सी भी घुलता है। तो option D is correct answer, vitamin B and C दोनों जल में घुलनशील है, सोल्यूबल विटामिन है, और ए डी ई के विटामिन जल में नहीं घुलता है, तो नॉन सोल्यूबल है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि दुनिया में सबसे पहले पहिए की खोज कहाँ हुई थी? भारत, मिस्र, चीन और मेसोपोटामिया। क्या है इसका राइट आंसर? आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। सो गाइज ये थे आज के सभी जनरल स्टडीज के very important question. Hope so आपको समझ में आया होगा और आप इसको लर्न करिए, नोट्स बनाइए, रिवाइज करिए, प्रैक्टिस करिए, एक सीट अपनी पक्की करिए बिहार शिक्षक बहाली में। All the best, thank you very much.